दिल्ली के फिरोशा कोटला में खेले गए IPL मैच में दिल्ली देविल्स और किंग्स 11 पंजाब की बीच मुकाबला हुआ जिसमें पंजाब की टीम ने दिल्ली को 143 रनों का लक्षे दिया लेकिन दिल्ली की टीम लक्ष का पीछा करने में नाकाम रही और उसे अपने ही घर में चार रनों से हार का सामना करना पड़ा सोमवार को हुए IPL मैच में टॉस हार कर पंजाब की टीम पलेबाजी करने के लिए मैदान में उत्री जहां करुनायर ने 34 और डेविड मिलर ने 26 रन की इनिंग खेली वही उवराज सिंग महस 14 रन ही जुटा पाए और रिशापन्त के हाथ हो कैश थमा कर आउट हो गए क्रिस गेल की गैर मौजूदगी में पंजाब ने जैसे तैसे 143 रन बनाए और डिली की टीम को 144 रनों का लक्षे दिया वही लक्षे का पीछा करने उत्री डिली की टीम की शिरुवात अच्छी नहीं रही लियम पलन केट ने मैच में 17 रन बनाए इसके बाद ग्लेन मैक्सवेल 12 रन बनाकर पंजाब की गेदवास एंडू टाई के हाथो कैच थमा कर चलते बने दिली के कप्तान गौतम गमीर ने तो महस 4 रन बनाकर टीम को बैक फुट पर धकेल दिया लेकिन श्रेय सायर ने 24 रन और राहूल टिवाटिया ने 47 रन बनाकर अच्छी साजिदारी की और टीम को संभाला और मैच को रोमान चक बना दिया दिली को अंतिम दो ओवरों में 21 रन की दरकार थी मगर एंडू ट्राई ने टिवाटिया को बोल्ड करके पंजाब की वापसी कराई इस तरह दिली की टेम 149 रन ही बना सकी और सिर्फ चार रनों से अपने ही घर में हार का मूद देखना पड़ा इस मैच में पंजाब के फास्ट बॉलर अंकित राजपुत को प्लेयर आफ ता मैच चुना के आठ डिवी लाइप की रिपोर्ट